हेलो दोस्तों, आज मैंने netflix पर enola holmes देखी and let me tell you very first, it's a quite good and well made film, but there are some drawbacks. हालांकि यह फिल्म स्टार्ट से ही मुझे काफी ठीक लगी, स्टार्ट से ही यह काफी इंगेजिंग है, लेकिन इसके साथ अच्छे से कनेक्ट करने, अच्छे से इन्वेस्ट होने में मुझे करीब करीब 18-20 मिनट लगे, क्योंकि उसी के बाद यहाँ पर कुछ अच्छी चीजें होना शुरू होती हैं और उससे पहले यहाँ पर उसी तरह की चीजें होती हैं जब एक फिल्म बिल्डअप होती है। मतलब यह फिल्म क्यों बनाई गई है, हमें यहाँ पर क्या और किस तरह की चीजें देखने को मिलने वाली हैं। हालांकि फिल्म के अंत होते होते यह क्यों बनाई गई इस पर हमारी राय थोड़ी बदल जाती है। मतलब जो शुरुआत में लगता है कहानी उस ट्रैक से हटकर कहीं और ही पहुंच जाती है। ऑल्दो फिल्म मुझे स्टार्ट से लेकर एंड तक काफी इंगेजिंग इंटरेस्टिंग लगी, लेकिन यहाँ पर मुझे कुछ भी एक्साइटिंग जैसा देखने को नहीं मिला। इसे देखते वक्त मुझे कहीं पर भी ऐसा फील नहीं हुआ जब मुझे इसके बारे में आगे भी और ज्यादा जानने और आगे भी देखने की एक्साइटमेंट फील हुई हो, क्योंकि यहाँ पर चीजें कुछ अच्छी होती हैं, यह काफी ग्रिपिंग है और मुझे यह फिल्म कहीं पर भी स्लो अपने ट्रैक से भटकती हुई और जब मुझे ऐसा फील हुआ हो कि यह ड्रैग हो रही है या फिर मुझे बोर कर रही है, इस तरह की चीजें यहाँ पर मुझे फील नहीं हुई। हालांकि फिल्म स्टार्ट में मुझे जैसा लग रहा था ये अंत आते आते कहीं और ही किसी और ही चीज पर पहुंच जाती है। मतलब फिल्म की शुरुआत होती है उसकी माँ को लेकर, जबकि एंड में यहाँ पर कुछ और ही होता है। मैंने Robert Downey Junior starrer Sherlock Holmes देखी है और वो दोनों मूवीज बहुत अच्छी थी, खासकर उस सीरीज का पूर्वाभास वाला पार्ट या फिर सिनेरियो, I mean वो जो भी था वो चीज अच्छी लगती थी। और ये फिल्म sherlock holmes की बहन enola holmes पर पूरी तरह से फोकस्ड है और यहाँ पर हमें sherlock holmes भी देखने को मिलता है, बट वो यहाँ पर निठल्ला है, उसके पास करने को कुछ भी नहीं है। और ये फिल्म रॉबर्ट डाउनी जूनियर की sherlock holmes के आसपास भी नहीं है, कहीं से भी किसी भी एंगल से आसपास नहीं है। इस फिल्म की कहानी बिल्कुल ही सिंपल सी है, यहाँ पर कुछ भी ज्यादा खास ज्यादा बड़ा नहीं होता और शायद इसी वजह से ये फिल्म मुझे कहीं भी पूरी तरह से हुक एंड बुक नहीं कर पाई। लेकिन जैसा कि मैंने कहा, मैं इसमें काफी अच्छे से कनेक्टेड तो था और क्योंकि यह पूरी तरह से enola holmes पर ही फोकस्ड है तो मेकर्स उसे यहाँ पर sherlock holmes की तरह ही एक डिटेक्टिव के तौर पर एस्टेब्लिश करने में ही लगे हुए थे, जिससे कि इस कैरेक्टर पर फ्यूचर में भी फिल्में बनाई जाती रहें। और फिलहाल तो यह स्टोरी लाइन मुझे कुछ खास पसंद नहीं आई, मतलब डिसेंट थी, टाइम पास थी, लेकिन यह फिल्म इसका प्रेजेंटेशन एग्जीक्यूशन काफी अच्छा है और ये आपको पूरी तरह से एंगेज करके भी रखती है। और इसकी अच्छी बात यह है कि एक बार इसमें कनेक्ट कर लेने के बाद मैं कहीं पर भी इससे डिस्कनेक्ट ही नहीं हुआ और ना ही ये दो घंटे की लेंथ कहीं पर भी फील होती है। और बहुत दिनों के बाद ऐसा हुआ कि मैंने दो घंटे की फिल्म को बिना किसी परेशानी के बिंज वॉच कर लिया। परेशानी मतलब लेंदी, बोरिंग, स्लो ड्रैग होती हुई या फिर भटकती हुई फील नहीं हुई। और यहाँ पर अच्छा खासा मसाला भी है। और इसका सबसे बड़ा इशू जो मुझे लगा वो ऑफकोर्स इसका प्लॉट ही है। हालांकि बहुत बुरा तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर मुझे ज्यादा कुछ अच्छा नहीं लगा। और यहाँ पर कुछ डिसेंट से ट्विस्ट टर्न्स भी हैं, लेकिन मेरे लिए सरप्राइजिंग जैसे तो बिल्कुल भी नहीं थे। स्टोरी कुछ यूं है कि enola holmes की मां एक दिन अचानक से गायब हो जाती है और बहुत ढूंढने पर भी नहीं मिलती। फिर एनोला अपने दोनों भाइयों शेरलॉक और माइक्रोफ्ट को बुलाती है उसकी मां की खोज में मदद करने के लिए, लेकिन फिर चीजें कुछ ऐसी हो जाती हैं कि एनोला को चोरी छिपे अपने भाइयों से बचते हुए अपनी माँ को अकेले ही खोजने के लिए निकलना पड़ता है और अंत आते आते वो अपनी माँ की तलाश को छोड़कर किसी और कैरेक्टर की मदद में लग जाती है। तो यहाँ पर जो भी चीजें हुई वो मुझे उतनी अच्छी नहीं लगी और ना ही यहाँ पर कुछ भी ज्यादा बड़ा होता है, बट इसका स्क्रीन प्ले काफी टाइट है, एंगेजिंग है और अगर इसकी स्टोरी लाइन पर और ज्यादा अच्छे से ध्यान दिया जाता तो शायद यह फिल्म और बेहतर हो सकती थी। और यहाँ पर कैरेक्टर्स को भी काफी अच्छे से एस्टेब्लिश किया गया है और एक्टिंग तो यहाँ पर वैसे तो सभी का ही काम काफी अच्छा है, लेकिन millie bobby brown यहाँ पर बेहतरीन लगती हैं और henry cavill भी अपने किरदार में ठीक ठाक या फिर कहें कि अच्छे लगते हैं, बट उनके पास यहाँ पर करने के लिए कुछ भी नहीं था, एक्चुअली ज्यादा कुछ नहीं था। और चार नवंबर से इसका सेकंड पार्ट enola holmes 2 भी रिलीज हो रहा है ऑफकोर्स netflix पर। फिलहाल उसका ट्रेलर तो मैंने नहीं देखा, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि वो फिल्म काफी बेहतर होगी। तो दोस्तों यह फिल्म मुझे ठीक ठाक ही लगी, यहाँ पर मुझे उतना ज्यादा मजा नहीं आया, मैंने चीजों को ज्यादा एंजॉय भी नहीं कर पाया। So three stars, that's my rating for Enola Holmes. मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो पर रिएक्ट अवश्य करें, फिर चाहे आप लाइक करें या dislike, it's up to you. बाकी अगर आप लोगों ने ये फिल्म enola holmes देखी है तो मुझे नीचे लिखकर बताना कि आप लोगों का इस पर क्या टेक है। And of course like share and subscribe भी करना चैनल को, वीडियो को। चलिए it's the moment for me to say tata.